नमस्कार, जय जोहार संगवारी हो। मैं प्रतीक सिंह लेकर के आया हूं आज आप सबके लिए labour Inspector के दोस्तों आप सबकी भारी डिमांड पर मोस्ट सेलेक्टेड ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस। इससे पहले मैंने आपको वेतन भुगतान अधिनियम के पार्ट वन और पार्ट टू पढ़ाया है। जो नहीं देखे दोस्तों उस वीडियो को जाके देख लीजिए, क्योंकि जो देखे होंगे केवल उनसे ही दोस्तों इस पूरे ऑब्जेक्टिव का क्वेश्चन आंख मूंद करके भी बनने वाला है। उन्हें क्वेश्चन तो देखना ही पड़ेगा। हाँ, मगर यह है कि जो उस दो पार्ट को देखे हैं उनसे इस वीडियो के जितने ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सारे बनने वाले हैं। और दोस्तों यहाँ से आपको बताऊं, इसको सीक्वेंस इस तरीके से जमाया गया है कि धारा की शुरुआत से लेकर धारा के अंत की दिशा में बढ़ते हुए एक सीक्वेंस जो हमने पूरे क्वेश्चन को जमा करके बनवाया है। तो आपको दोस्तों धारा वाइज पूरा एकदम आपका सीक्वेंस पूरा क्वेश्चन आंसर खत्म होने वाला है। मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है ये, जो आपके एग्जाम में आपको देखने मिलेंगे, एकदम गारंटीड है। इसलिए विश्वास के साथ एकदम भैया क्या बोलते हैं उसको, आपका मतलब कि निश्चिंत होकर के आप इस क्लास को देखिए और इस कॉन्फिडेंस के साथ देखिए कि यहाँ से क्वेश्चन आएगा। और इसलिए भैया आत्मसात करने पे ध्यान दीजिए इस सारे सेशन को। चलिए आइए देखते हो क्लास की ओर चलते हैं बिना समय व्यर्थ किए। दोस्तों कांग्रेचुलेसन है पूजा यादव मैडम को, जो कि हाल ही में हुए एसीएफ रेंजर के आए हुए रिजल्ट में सेलेक्ट होकर आई हैं। मैम हमारे sir director sir Vijay Kumar Dwivedi sir से मिलने आई थी, तो दोस्तों उसी पल का हमने इस यादगार मोमेंट को कैप्चर कर लिया। तो आप सब इनको बधाई दीजिए। साथ ही साथ दोस्तों चलते हैं हमारे क्लास की ओर। आज हम पढ़ेंगे वेतन भुगतान अधिनियम 1936 का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस। मैंने आपको जो पूरे सेशन पढ़ाया था दोस्तों, थ्योरी आपको बताया था कि ये हमारे पुस्तक है जो कि खुद पूरे छत्तीसगढ़ में फर्स्ट रैंक आए हुए घनश्याम पाणिग्रही सर जी ने अपने मार्गदर्शन में बनाया था इस पुस्तक को। केवल पूरे वेतन भुगतान अधिनियम केवल दो पेज में खत्म कर दिए इन्होंने, ताकि उसी सेक्शन को आप एग्जाम पर रिवीजन कर सके। तो जरूर इस पुस्तक का दोस्तों आप अनुसरण करें। ये केवल इधर देखिए, ये पेज और ये दो पेज, दो पेज पूरा वेतन भुगतान अधिनियम 1936 खत्म कर दिया इन्होंने। आइए चलते हैं क्लास की ओर दोस्तों। आज सीधा पहला क्वेश्चन आप सबके सामने हाजिर है कि बताइए वेतन भुगतान अधिनियम 1936 में कुल कितनी धाराएं हैं? बिना समय व्यर्थ किए सर, वेतन भुगतान अधिनियम 1936 में कुल धाराएं हैं इस 36 में 10 कम 26, तो आंसर होगा सीधा सीधा दोस्तों 26। ऐसे याद करवाया था मैंने, इसलिए सीक्वेंस बता रहा हूँ। ये 1936 की धारा में 10 कम कीजिए 26, तो आंसर है 26। तो वेतन भुगतान अधिनियम या मजदूरी संदाय अधिनियम 1936 में कुल धाराएं हैं दोस्तों आपकी 26। नेक्स्ट क्वेश्चन। हाँ दोस्तों, ये जो क्वेश्चंस पूरे सीरीज हैं, इनके जो आंसर हैं, इनका जो टिक लगा हुआ आंसर है, चाहे आपको पूरे क्वेश्चन सीरीज का चाहिए भी आंसर आपको इसको फ्री पीडीएफ आपको मिल सकता है, इसका पीडीएफ आपको प्राप्त हो सकता है। इसके इसी वीडियो के आपके मैसेज में आपको भैया पिन हुआ दिखेगा, वहाँ Telegram ज्वाइन कीजिए, उस ग्रुप में इसका सब ये पीडीएफ पोस्ट होता है, तो जाकर के इसका लाभ भी उठा सकते हैं।
और वीडियो को अगर आप शेयर करेंगे, आपको ये बता देता हूं, चलिए फिलहाल क्वेश्चन करते हैं। किस कमीशन की सिफारिश पर वेतन भुगतान अधिनियम 1936 को लाया गया? तो बताइए कि वह कौन सा कमीशन था जिसकी सिफारिश पर वेतन भुगतान अधिनियम 1936 आया था। अगर आप YouTube में छत्तीसगढ़ के और किसी भी कोचिंग का अगर आप पढ़े होंगे भैया थ्योरी, तो इस क्वेश्चन का आंसर आप नहीं दे पाएंगे, क्योंकि इसका केवल मैंने अपने ही थ्योरी में इस चीज को इंक्लूड किया था कि भैया किनकी सिफारिश पर आया था, क्योंकि खुद YouTube के बहुत सारे वीडियो मैंने देखे कि भाई मार्केट में क्या क्या पढ़ाया गया, क्या सही है क्या गलत है, तो मुझे कहीं भी ये क्वेश्चन नहीं मिला कि किस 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 सिफारिश पर लाया गया था वेतन भुगतान अधिनियम। तो आंसर दोस्तों लाया गया था व्हिटली कमीशन की सिफारिश पर। इनकी व्हिटली कमीशन की सिफारिश पर, याद रखिएगा ये बात को, ठीक, इनके व्हिटली कमीशन की सिफारिश पर लाया गया था व्हिटली। तो देखिए आपको एग्जाम कंफ्यूज कर सकता है, व्हिटली कमीशन है, व्हाइट कमीशन है, मैकाले कमीशन है या सैमसन स्मिथ कमीशन। तो आंसर है व्हिटली कमीशन के दोस्तों सिफारिश पर लाया गया था आपका ये अधिनियम। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। वेतन भुगतान अधिनियम का वास्तविक अधिनियमित नाम क्या है? मतलब अधिनियमित नाम क्या है सर, ये क्या क्वेश्चन है? अभी जिसको आप वेतन भुगतान अधिनियम 1936 के नाम से जानते हैं, मगर रियल मायने में क्या अधिनियम में उसका वास्तविक वास्तविक नाम अधिनियम में यही है? बताइए क्या है उसका आंसर? वेतन भुगतान अधिनियम 1936, मजदूरी संदाय अधिनियम 1936, न्यूनतम मजदूरी संदाय अधिनियम 1936 या मजदूरी भुगतान अधिनियम 1936। बताइए इस अधिनियम का रियल अधिनियम जो है उसमें वास्तविक नाम क्या है, किस नाम से जानते हैं? बताइए दोस्तों, चारों ऑप्शन आपके सामने है। सही आंसर है सर इसका कि वेतन भुगतान अधिनियम 1936 का वास्तविक नाम जो अधिनियम में लिखा हुआ है वो है मजदूरी संदाय अधिनियम 1936। आंसर नंबर टू याद रखिएगा। चलिए चलते हैं। मजदूरी संदाय अधिनियम 1936 को कब अधिनियमित किया गया है? भाई अधिनियम अधिनियमित किया गया मतलब सर कानून राजपत्र में प्रकाशित होकर के आपका भाई पावर में आ गया है, अब लागू हो गया है, अब लोगों में मतलब वो कानून बन चुका है अब। तो किस डेट को दोस्तों कानून के रूप में स्थापित हो गया, किस दिन से वो पावर में आ गया, तो दोस्तों वही आपको बताना है कि मजदूरी संदाय अधिनियम 1936 जो कि इसका अधिनियम में वास्तविक नाम यही है, इसको अधिनियमित किया गया था बताइए किस डेट को? 23 अप्रैल 1936 को, 23 मई 1936 को, 26 अप्रैल 1936 को या 28 मार्च 1937 को। आप सब भले ही मुझसे ऑनलाइन पढ़ रहे हैं, मगर आप अपने आप की तैयारी खुद जांचिए, क्योंकि देखिए जब आप गलत तो सही करें मत डरिए, आप अपनी ईमानदारी को जांचिए। अगर आप कमेंट में दोस्तों गलत भी आंसर टाइप कर रहे हैं कोई दिक्कत की बात नहीं, मगर आप मेरे साथ पैरेलली क्या कीजिए, क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर एक है, दो है, ऐसे लिखिए, फोर का वन तो फोर का वन, फोर का टू, ऐसे करके लिखिए आप, ताकि जब तक मैं इसका सही आंसर बताऊं आप जांचें कि भाई आप कितनी पानी में हैं, ताकि उसकी गहराई से, क्योंकि आप देखिए जो सही आंसर है वो तो आपको याद रहेगा, और जो गलत किया और आप कहीं आंसर टाइप किए गलत और आंसर गलत निकल गया तो दोस्तों आपको लंबे समय तक एग्जाम में याद रहेगा कि हाँ इस वक्त मैं गलत किया था, अब एग्जाम में गलत नहीं करना है। इसलिए आप टाइप करके जरूर आंसर बताइए कि वन का क्या था, टू का क्या था, थ्री का क्या था, फोर का क्या था। चलिए फोर से हम इस चीज को चालू करते हैं, फोर नंबर क्वेश्चन से बताइए इसका आंसर क्या होगा। फोर का वन, टू, थ्री, फोर।
टाइप कीजिए, वीडियो को क्वेश्चन देखिए, पॉज कीजिए, टाइप कीजिए, आंसर पोस्ट कीजिए, फिर वीडियो प्ले करके आंसर देखिए। ये आपकी जिम्मेदारी खुद का एनालिसिस करना। इस तरीके से आप यूट्यूब के माध्यम से भी खुद का टेस्ट ले सकते हैं। सही आंसर दोस्तों इसका बहुत आसान सा क्वेश्चन है ये कि भैया इस अधिनियम को अधिनियमित किया गया था 23 अप्रैल 1936 को। कब? 23 अप्रैल 1936 को। क्लियर हो गया भाई बात, याद रखिए। मैं इसको याद करने की टेक्निक बताया था क्या, देखिए लिखा था 23, ये लिखा भैया अप्रैल में चौथा महीना, और लिखा भैया आपका 36, है ना। और देखिए क्या है सर, उल्टा पढ़िए, बत्तीस चार छत्तीस, तो बत्तीस चार छत्तीस तो हो गया भाई तेईस अप्रैल उन्नीस सौ छत्तीस, याद रहेगा आपको हमेशा के लिए। यस, तेईस चार छत्तीस, तेईस अप्रैल उन्नीस सौ छत्तीस, क्लियर हो गया। चलिए चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर फाइव आप सबके सामने हाजिर है। मजदूरी संदाय अधिनियम 1936 कब संपूर्ण भारत पर लागू हुआ? देखिए अधिनियमित होना और अब लागू होना दोनों अंतर है। कैसे सर? अधिनियम होना माने कानून बन गया, मतलब भारत के संपूर्ण भारत के हर एक राज्य में लागू होना दो अलग अलग बातें हैं। जैसे कि हमारा नया शिक्षा नीति जो है दोस्तों वो बन तो अलग डेट पे गया, मगर अभी हर राज्य द्वारा उसको एक्सेप्ट नहीं किया गया है। जिस दिन भारत के सभी राज्यों द्वारा उसको एक्सेप्ट कर लिया जाएगा उसलिए उस दिन हम कहेंगे कि पूरे भारत में लागू हो गया। वैसे ये भी है कि अधिनियम बन तो गया था तेईस अप्रैल उन्नीस सौ छत्तीस को, मगर लागू कब हुआ पूरे भारत भर में? तो बताइए कब लागू हुआ? तेईस अप्रैल उन्नीस सौ छत्तीस को ही लागू हो गया जिस दिन बना था उसी दिन, या तेईस मई उन्नीस सौ छत्तीस को लागू हो गया, या तेईस छब्बीस अप्रैल उन्नीस सौ छत्तीस को लागू हो गया, या दोस्तों अट्ठाईस मार्च उन्नीस सौ सैंतीस को लागू हो गया। याद रखिए संपूर्ण भारत पर लागू कब हुआ, ये क्वेश्चन है दोस्तों। सही आंसर है इसका, इसको भी बहुत सारे चैनल में नहीं पढ़ाया गया ऑनलाइन, इसको ध्यान रखिएगा। सही आंसर दोस्तों इसका क्वेश्चन पढ़िए पांच, उसका आपको टाइप करना है मैसेज, पांच का एक, पांच का दो, पांच का तीन, इस तरीके से। सर सही आंसर है इसका, वीडियो पॉज कीजिए, क्वेश्चन पढ़िए, ऑप्शन देखिए, वीडियो पॉज कीजिए, आंसर टाइप कीजिए, पोस्ट कीजिए आंसर को, फिर दोस्तों प्ले करके देखिए सही आंसर क्या है। वैसे में अगर आप गलत आंसर टाइप करते हैं तो आपको जो गलत आंसर जो यहाँ टाइप किए रहेंगे वो अब उसका सही आंसर आपको लंबे समय तक याद रहेगा, एग्जाम में आप गलती नहीं करेंगे, क्योंकि आपको जो गलती किए रहेंगे अरे मैं तो यार गलत कर दिया था, सही आंसर ये होगा, बस वो जो आप खटका ना, वो खटकना आपको याद रहेगा एग्जाम टाइम तक। चलिए सही आंसर दोस्तों इसका अट्ठाईस मार्च उन्नीस सौ सैंतीस, अट्ठाईस मार्च उन्नीस सौ सैंतीस अर्थात तेईस अप्रैल उन्नीस सौ छब्बीस को दोस्तों ये अधिनियमित हुआ था। इस डेट पर, इस डेट पर अधिनियमित हुआ था और इस डेट पर दोस्तों लागू हो गया था पूरे भारत भर में, संपूर्ण भारत के शब्द में लागू हो गया था। सर कैसे याद करवाते इसको भी? अरे तेईस में पांच जोड़े अट्ठाईस, अप्रैल से एक महीना कम मार्च, और छत्तीस भैया एक, एक साल बढ़ गया, एक साल लगेगा कम लागू होने में, तो इसलिए एक साल बढ़ गया सैंतीस। क्लियर हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। मजदूरी संदाय अधिनियम उन्नीस सौ छत्तीस का विस्तार कहां तक है बताइए? सभी राज्यों में है, या सभी केंद्र शासित प्रदेशों में है, या जम्मू कश्मीर को छोड़कर संपूर्ण भारत में है, या ऑप्शन चार संपूर्ण भारत में लागू है। तो आपको बताना भैया कि मजदूरी संदाय अधिनियम उन्नीस सौ छत्तीस का विस्तार कहां तक है? सभी राज्यों में, सभी केंद्र शासित प्रदेशों में, संपूर्ण भारत में, मगर जम्मू कश्मीर को छोड़कर, या पूरे भारत भर में?
दोस्तों इसका सही आंसर आपको फिर बताइए आप। तो सही आंसर इसका है जो कि मैं आपको बता दूं, मगर याद कि बेईमानी मत कीजिए, गलत सही डर समझ डरिए, कोई आपको नहीं पहचानता ऑनलाइन यूट्यूब पे जानेगा कि मैं गलत टाइप कर रहा हूँ। सही अपने आप को जज कीजिए, क्वेश्चन पढ़िए, ऑप्शन पढ़िए, वीडियो पॉज कीजिए, कमेंट में जाकर आंसर टाइप कीजिए, फिर वीडियो प्ले करके आगे बढ़िए। यही सही सीक्वेंस अपनी तैयारी को जांचने का। भले आपको आंसर नहीं भी पता है, आप पहली बार देख रहे हैं, फिर भी कुछ, कुछ ना कुछ आंसर टाइप कीजिए ताकि आपको याद रहे, खटके मन में, और वो खटका वो चीज हमेशा याद रहता है। जैसे देखते हैं कि आप कहीं ठिसाए रहेंगे, आपका हाथ में टकराए रहेंगे तो हमेशा याद रहेगा यहाँ टकराता हूँ अंधेरे में, यहाँ बच के चलना है। वैसे ही है दोस्तों, ये सब साइकोलॉजी है ब्रेन का। आइए सर, सही आंसर है इसका संपूर्ण भारत, कि हमारा जो अधिनियम है उसका विस्तार संपूर्ण भारत में है। पहले जम्मू कश्मीर में नहीं था, मगर अब जम्मू कश्मीर समाहित हो गया है दोस्तों पूरे भारत भर में, तो पूरे सब जम्मू कश्मीर में भी लागू है। उस समय भी ये हालांकि लागू हो गया तो पहले ही, मगर उस समय भी याद रखिए कि शुरू शुरू में जम्मू कश्मीर सम्मिलित नहीं था, मगर आपको आंसर लेना है संपूर्ण भारत। ये अधिनियम कहाँ लागू है? संपूर्ण भारत भर में लागू है। आगे बढ़िए, मजदूरी संदाय अधिनियम 1936 के उद्देश्य में क्या सम्मिलित नहीं है? बताइए क्या सम्मिलित नहीं है इसके उद्देश्यों में? उद्देश्य का बात कर रहा है कि क्या उद्देश्य से इसको लेके आए थे हम इस अधिनियम को, और उसके उद्देश्य में क्या सम्मिलित नहीं है पूछा है। जो एग्जाम का पैटर्न होता है उस तरीके से डिजाइन किया गया है पूरा, एक सीक्वेंस में पढ़ते चल रहे हैं। सर वेतन को नियमित करना, क्या दोस्तों इस अधिनियम का उद्देश्य वेतन को नियमित करना नहीं है? ऑप्शन टू, वेतन प्रदान की अवधि निश्चित करना, क्या वेतन प्रदान की अवधि को निश्चित करना इसकी उद्देश्य नहीं है? जो मेरे वीडियो देखे होंगे दोस्तों आंख मूंद के इसका आंसर मारने वाले हैं, इतना कॉन्फिडेंस उनके वो एग्जाम में आ जाएगा इस अधिनियम को लेकर के, इसलिए वीडियो जाके देखिए, जरूर देखिए, है ना। ऑप्शन तीन है, कानून द्वारा निर्धारित कटौती के अलावा अन्य कटौती पर विराम लगाना, या ये उसको उद्देश्य में नहीं है। या दोस्तों चार, वेतन में अधिनियमित वृद्धि करना, वेतन में अनियमित वृद्धि करना, इनमें से क्या मजदूरी संदाय अधिनियम 1936 के उद्देश्य में सम्मिलित नहीं है आपको बताना है। तो सबको मैंने कल भी बोला था कि भाई हमारा वेतन एक होना चाहिए यार, कम से कम इतना तो सैलरी मिले, तो मिनिमम सैलरी को फिक्स कर देना ये हमारा नियम था। अर्थात इसका मतलब भैया कि मजदूरी संदाय अधिनियम का उद्देश्य जो है उसमें वेतन को नियमित करना तो उद्देश्य है, तो ये तो उद्देश्य था। फिर भैया वेतन जो हमारा नियमित हो गया, पांच हजार आपको सैलरी दिया जाएगा, मगर कितने दिन में दिया जाएगा? हर एक महीने में दिया जाएगा। तो हर एक महीना एक समय है कहाँ भैया उसकी अवधि, वेतन मिलने की अवधि को भी निश्चित करना भी, ये भी उसके उद्देश्य में सम्मिलित है। और कानून जहां जहां पे लिखा है कि आयकर कटेगा किसी के वेतन से, किसी के भैया कोई बीमा पॉलिसी लिए उसका पैसा कटेगा, कोई लोन लिए तो उसका ब्याज कटेगा, इस तरीके से कानून ने जो जो कानून द्वारा निर्धारित कटौती, कानून जो जो निर्धारित किया कि कटौती ये सब होगा हमारे अकाउंट से, उस कटौती के अलावा अन्य कटौती पर विराम लगाना, तो हाँ भाई ये भी बात सही है कि सर ये भी हमारा सही है, ये भी उसका उद्देश्य था, ताकि कोई और जिस कंपनी में हम काम कर रहे हैं वो अनावश्यक रूप से हमारे सैलरी में से कुछ भी बहाना करके कुछ पैसा काट मत ले, वो केवल केवल उतना ही पैसा कटे हमारे सैलरी से जितना कानून द्वारा निर्धारित कटौती के सीमा में आता है।
मगर दोस्तों तो आपको दोस्तों तीनों तो उद्देश्य में सम्मिलित है, मगर यहाँ तो कोई उद्देश्य में सम्मिलित नहीं है वो बताना है, तो चौथा ही वो होगा। और क्यों है देखिए, वेतन में अनियमित वृद्धि करना, भाई कोई भी कानून ऐसा बोलेगा क्या कि आप मजदूर के वेतन में अनियमित वृद्धि कीजिए, कोई नियमित नहीं है, एकदम अनियमित वृद्धि की, अनियमित वृद्धि करते जाइए, इसका एकदम सैलरी बढ़ाते जाइए, नहीं, किसी भी कानून का ऐसा नियम नहीं हो सकता कि वृद्धि कितना करना है, किस तरीके से करना है, उस तरीके से एकदम पूरा बांध दे लोगों को। तो ये चीज भैया इसका गलत था। ऐसे इन उद्देश्य में सम्मिलित ये नहीं है, पर इस क्वेश्चन का आंसर यही सही है। इनके उद्देश्य में, इस अधिनियम के उद्देश्य में क्या सम्मिलित नहीं है, तो चौथा जो पॉइंट है वो सम्मिलित नहीं है। और क्यों नहीं है आपको कारण सही मैंने समझा भी दिया है। तो क्वेश्चन सिर्फ टिक नहीं मारना है, समझते चलना है, ताकि उससे जुड़ा जब क्वेश्चन आपके एग्जाम कुछ और रूप बदल के आए तो आपको उसका आंसर देने के लिए सक्षम रहे। चलते हैं आगे, चलिए। मजदूरी संदाय अधिनियम 1936 में बदलाव करने का अधिकार किनके पास है? अब बताइए, ये जो अधिनियम है दोस्तों, इसमें कुछ भी चीज बदलाव करना है तो उसका अधिकार किसके पास है? जैसे सर बदलाव करने का अधिकार तो सर सरकारों के पास ही होती है, सरकार ही कोई भी नियम बना सकती है, बिगाड़ सकती है। तो बताइए भैया किनके पास है? राज्य सरकार के पास है, जिला न्यायालय के पास है, राज्यसभा के पास है या विधान परिषद के पास है? सर इसका सही आंसर जो अधिनियम में लिखा है कि इसमें कोई भी बदलाव करने का अधिकार है, तो आंसर आप बताइए। सर सही आंसर है आपका राज्य सरकार के पास। इस अधिनियम में कुछ भी चीज बदलाव करना है, जो बात लिखा हुआ है, जो उसको बदलना है, कुछ नहीं लिखा उसको जोड़ना है, कुछ घटाना है, किसी भी तरीके का कोई भी बदलाव करने का अधिकार है राज्य सरकार। मगर अब आपको एग्जामिनर यहाँ खेल जाएगा थोड़ा गेम, क्योंकि अगर आप मेरा थ्योरी देखे होंगे तो आपको पता होगा कहाँ खेलेगा। कि यहाँ राज्य सरकार का मतलब कोई भैया छत्तीसगढ़ राज्य, मध्य प्रदेश राज्य बस नहीं है। यहाँ राज्य सरकार शब्द तो आपको राज्य सरकार आंसर में लेना ही पड़ेगा, मगर इसका मायने सही मायने में केंद्र भी है और दोस्तों राज्य भी है। कि अगर केंद्र से जुड़ा हुआ किसी कोई कंपनी है, कोई प्रशासन जैसे रेल प्रशासन केंद्र के तहत है, तो उसमें कोई भी बदलाव करना है तो केंद्र सरकार कर सकती है। राज्य के तहत कोई भी कंपनी है या तो उसमें बदलाव राज्य सरकार कर सकती है। पर अधिनियम में सिर्फ एक ही शब्द लिया गया है, राज्य सरकार। हालांकि यहाँ जो राज्य सरकार, इसका मतलब केंद्र और राज्य दोनों ही सरकारें हैं, मगर आपको आंसर लेना है राज्य सरकार। तो ये राज्य सरकार बस देखने में राज्य सरकार की तरह है, पर इसका मतलब क्या आपको मैं समझा चुका हूँ, इसलिए समझ के पढ़िए, सिर्फ रटने मत आइए क्लास में। हमारा उद्देश्य वही रहता है, इसलिए दो क्लासेस में डाला था समझाने के लिए, सिर्फ समझ विकसित करने के लिए। क्योंकि अगर आप थ्योरी समझ लेंगे और लोगों लोग बच्चों को मैं डिमांड देखा, मैं समझे कि बच्चे भी किस मानसिकता से गुजर रहे हैं। दोस्तों जो उस थ्योरी को देखा होगा उसका सारा ऑब्जेक्टिव ऑटोमेटिक बन जाना है कि उसी को उसी से मैंने ऑब्जेक्टिव बनाया है। जब आप थ्योरी पढ़ रहे हैं तो ऑब्जेक्टिव के पीछे मत भागिए, उस थ्योरी को पढ़े तो आपका सब ऑब्जेक्टिव वहीं खत्म है, है ना। सीमाएं नहीं है कि थ्योरी से सारे ऑब्जेक्टिव बना सकें। थ्योरी पढ़ ली तो उससे बहुत सारे ऑब्जेक्टिव बनेंगे, आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया तो सारे ऑब्जेक्टिव आप सॉल्व कर लेंगे। मगर आप सिर्फ ऑब्जेक्टिव सॉल्व कर, कर, करेंगे तो बहुत सारा कॉन्सेप्ट छूट जाएगा और कॉन्सेप्ट छूटने के बाद से एग्जाम अगर रूप बदल के आ गया क्वेश्चन तो आपसे नहीं बनेगा। इसलिए समझ विकसित कीजिए। थ्योरी की क्लासेस जाकर के डली है भैया दो मेरी, उसको जरूर जाके देखिए, वेतन भुगतान अधिनियम पार्ट वन और पार्ट टू।
ठीक, आइए अगला आते हैं। मजदूरी संदाय अधिनियम 1936 में बदलाव करने से कितने समय पूर्व सूचना देना आवश्यक है? तो बताइए, अगर आपको इस अधिनियम में कोई भी चीज बदलाव करना है तो लगभग कितने दिन पूर्व सूचना देना आवश्यक है? ये क्वेश्चन भी आने के बहुत ज्यादा चांसेस है कि भैया उसमें कोई भी बदलाव करने से पहले तीन माह पहले सूचना देना आवश्यक है, छह माह पहले सूचना देना आवश्यक है, एक वर्ष पूर्व सूचना देना आवश्यक है, या एक माह पहले सूचना देना आवश्यक है। तुरंत आंसर टाइप कीजिए, मैं देखूंगा ना, ये जो बोल रहा हूँ ये मत सोचिए हम लोग देख लेते हैं कौन सा चेक करेंगे। कल जितने मेरे वीडियो डले हैं पार्ट वन पार्ट टू, उनके हर एक बच्चे के कमेंट में जाके मैं रिप्लाई किया हूँ, जाके आप चेक कीजिए एक बार। तो आप जो आंसर टाइप कर रहे होंगे उनको देखूंगा, भैया आप गलत सही टाइप के सही टाइप के मैटर नहीं है, जो टाइप कर रहा है आंसर मेरे लिए वो बच्चा बहुत ज्यादा भैया विश्वसनीय है या मतलब तारीफ के काबिल है, काबिल तारीफ है मेरे लिए, है ना, क्योंकि उसी बच्चे का सिलेक्शन, क्योंकि उतना जुझारू है भाई, अपना वैल्यू समझ रहा है, अपने आप को जज कर रहा है वो, और जो अपनी खुद की परीक्षा ले सकता है वही दोस्तों सफल होगा। इसलिए तो ईश्वर खुद अग्नि अग्नि परीक्षा देते हैं ना, यस, इसलिए आप भी अपना परीक्षा दीजिए, जांचिए आंसर, टाइप कीजिए आंसर जाके कमेंट में। सही आंसर दोस्तों कि मजदूरी संदाय अधिनियम 1936 में बदलाव करने से कितने समय पूर्व सूचना देना आवश्यक है, तो इसका सही आंसर है तीन माह पूर्व। याद रख लीजिएगा कि भैया अगर सरकार को कोई भी चीजें, अब समझिए कि क्यों सरकार को मान लीजिए इस अधिनियम कुछ बदलाव करना है, अब सरकार ने भाई रातों रात बदलाव कर दिया और रातों रात बदलाव किया और बोला कि जाओ एक महीने बाद, ये बोला दस दिन बाद जाओ, जितने भी श्रम निरीक्षक हो जो आप इसके धारा चौदह के तहत आप बनेंगे labour Inspector, और जाओ आप कंपनी में आप छापा मारो। अब हर कंपनी पहुंच छापा मार रहे, चलो ये चीजें दिखाओ, आपने जो बदलाव किया था नया वो उस कंपनी को पता ही नहीं है और आप उस, उस नए बदलाव के अनुसार उनके यहाँ छापा मारने पहुंच गए। तो क्या दोस्तों ऐसे में कंपनी का काम डिस्टर्ब होगा? यस। और क्या दोस्तों ऐसे में इतने कम समय में दस दिन या एक दिन के समय में क्या कंपनी अपने पूरे कंपनी के सिस्टम को ऐसे बदल पाएगी आपके नए नियम के अनुसार? नहीं। इसलिए दोस्तों कम से कम हर एक कंपनी, हर एक प्रशासन अपने वो नए बदलाव के अनुसार बदलाव कर सके, इसलिए तीन महीने का समय दिया जाता है। और तीन महीने पहले सूचना जारी कर दी जाती है कि देखिए हम इस अधिनियम में आज से तीन महीने बाद ये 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 चीजें बदलाव करने वाले हैं, तो आप अपनी कंपनी को दोस्तों इन इन चीजों के अनुरूप ढाल लीजिए। और तीन महीने बाद वो अधिनियम फिर पास होगा और तब तक भैया सब कंपनी को या सब प्रशासन को समय मिल जाता है कि हाँ जो बदलाव होना था हमने उसके अनुसार अपने आप को ढाल लिया है। तो तीन माह आप ध्यान रखिएगा, बोला समझ के पढ़िए, समझ से हर चीज सॉल्व होगा, ताकि कोर्ट में कोई क्वेश्चन दे दे तो आपसे बन जाए। अगला क्वेश्चन है, मजदूरी संदाय अधिनियम 1936 के अंतर्गत केंद्र स्तर की कंपनियों में बदलाव करने का अधिकार किनके पास है? बताइए, क्वेश्चन कोई पढ़ाया ही नहीं YouTube में कि मजदूरी संदाय अधिनियम 1936 के अंतर्गत केंद्र सर, केंद्र स्तर की कंपनियों में बदलाव करने का अधिकार किनके पास है? राज्य सरकार के पास, जिला न्यायालय के पास, केंद्र सरकार के पास या विधान परिषद के पास? सर कंफ्यूजन क्यों करेगा, हम तो केंद्र की कंपनी देख के फट से केंद्र मार देंगे।
मगर दोस्तों आप याद रखिए इस अधिनियम में सरकार में एक ही शब्द का प्रयोग किया है कि कोई भी बदलाव कौन कर सकता है। मैंने आपको पिछले पढ़ाया, पीछे ही पढ़ाया था। इसमें कोई भी बदलाव कर सकता है राज्य सरकार। और उसमें आपको मैंने उसके डिस्क्रिप्शन में क्या पढ़ाया, मैंने थ्योरी में पढ़ाया था, फिर यहाँ भी पढ़ाया कि राज्य सरकार लिखा तो जरूर है बदलाव को, बदलाव करने के अधिकार में कि कोई बदलाव राज्य सरकार करेगी, मगर केंद्र स्तर की किसी भी आपकी कंपनियों में, प्रशासन में कोई भी बदलाव केंद्र सरकार करेगी। इसलिए आंसर सी तो सही हो जाएगा यहाँ पे। क्या हो जाएगा? सी सही हो जाएगा दोस्तों यहाँ पे, ठीक, सी सही हो जाएगा, केंद्र सरकार। और आपको भटकना नहीं, केंद्र स्तर की कंपनी में कोई बदलाव केंद्र सरकार ही करेगी, राज्य स्तर कंपनी में राज्य सरकार करेगी, मगर अधिनियम में किसी भी तरीके के बदलाव के लिए शब्द प्रयोग होता है राज्य सरकार। मतलब जब स्पेशली मेंशन करके पूछे केंद्र स्तर की कंपनी, तभी बस आंसर आपको केंद्र सरकार लेना है। मगर यहाँ केंद्र हटा देता, बोलते हैं किसी भी तरीके का बदलाव कौन कर सकता है, तो आपको राज्य सरकार आंसर लेना पड़ेगा, ध्यान रखिए। आगे बढ़ते हैं। मजदूरी संदाय अधिनियम 1936 की धारा 2 के अंतर्गत किसकी परिभाषा सम्मिलित नहीं है? इससे क्वेश्चन से ही आपको एक आंसर मिल गया। तो भैया बताइए धारा 2 में क्या चीज दी गई है? तो धारा 2 में इस अधिनियम की सारी परिभाषाएं दी गई हैं। इस धारा 2 के अंतर्गत जो परिभाषाएं हैं उसमें से क्या सम्मिलित नहीं है? तो धारा 2 में बहुत सारी परिभाषाएं दी गई हैं, तो उन बहुत सारी परिभाषाओं में से इसमें क्या सम्मिलित नहीं है? ऑप्शन 1, नियोजित व्यक्ति सम्मिलित नहीं है उसकी परिभाषा में, मतलब वहां उस धारा 2 में नियोजित व्यक्ति की परिभाषा नहीं दी गई है क्या? वहां नियोजक की परिभाषा नहीं दी गई है क्या? वहां बागान की परिभाषा नहीं दी गई है क्या? या वहां खान की परिभाषा नहीं दी गई है? आपको बताना है इस अधिनियम की धारा 2 में किसकी परिभाषा नहीं दी गई है, किसकी परिभाषा सम्मिलित नहीं है। तो आंसर दोस्तों इसका आप जान लीजिए कि सर इसका आंसर है 5, अर्थात मजदूरी संदाय अधिनियम 1936 की धारा 2 के अंतर्गत किसकी परिभाषा सम्मिलित नहीं है? तो आंसर इनमें से कोई नहीं। तो यहां भी नहीं, कौन सी सम्मिलित नहीं है? तो इनमें से कोई नहीं, मतलब भैया ये सब के सब समाहित हैं, इनमें से कोई भी ऐसा नहीं है, इनमें से कोई भी ऐसा नहीं है जो उसकी परिभाषा में सम्मिलित ना हो। इसलिए आंसर हो जाएगा डी 5, ये इनमें से कोई नहीं, क्योंकि ये सब के सब परिभाषा उसमें सम्मिलित है। और सिर्फ इतनी ही परिभाषा है क्यों? नियोजित व्यक्ति के साथ साथ नियोजक की परिभाषा भी शामिल है। ठीक है, आपकी इसमें भैया कौन कौन दिया है? नियोजित व्यक्ति, नियोजक, बागान, इसमें आपके नियंत्रक की परिभाषा सम्मिलित है, पर्यवेक्षक की परिभाषा सम्मिलित है, इसमें आपके बागान, खान और आपके खदान, है ना, आपके इसमें हम्म, वायु परिवहन वाला जो सेक्टर है, आपका माल ढुलाई वाला, माल ढुलाई वाला सेक्टर है, ये सब चीज़ ऐसी बहुत सारी परिभाषा इसमें सम्मिलित हैं। इस सब का लिस्ट मैं थ्योरी में पढ़ाया हूँ, अगर वो लिस्ट आपको याद होता तो ऐसे पचासों क्वेश्चन बन सकते हैं उस थ्योरी से। इसलिए थ्योरी का वैल्यू समझिए कि मैंने केवल सेलेक्टेड पॉइंट पढ़ाए हैं, मैं उस थ्योरी को पढ़ाया इस तरीके से हूँ कि दोस्तों उसमें आपका ऑब्जेक्टिव पैटर्न का सारा क्वेश्चन कवर हो जाए। तो जो बच्चे कमेंट कर रहे थे वहाँ थोड़ा अपनी समझ विकसित कीजिए और जाकर उस क्लास को फिर से देखना चालू कीजिए। यहाँ तो सिर्फ डेमो है, उसके बीसों तीसों परिभाषाओं में से चार को उठा कर लेके आगे हूँ मैं। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से क्या मजदूरी के अंतर्गत सम्मिलित नहीं है? तो निम्नलिखित में से क्या है जो मजदूरी के अंतर्गत सम्मिलित नहीं है? मतलब मजदूरी जो हमको मिलती है ना, किसी मजदूर को कार्य के बदले जो वेतन मिलती है, मजदूरी मिलती है, उसका बात कर रहे हैं। तो उस मजदूरी में क्या सम्मिलित नहीं है? देखिए पूरे व्यापम के पैटर्न क्वेश्चन बना है जिसमें आपको आंसर कंफ्यूजन होता है, जहां नहीं है जुड़ता है बच्चे का दिमाग यहीं पे कंफ्यूजन होना चालू हो जाता है। तो बताइए क्या सम्मिलित नहीं है? पेंशन और भविष्य निधि सम्मिलित नहीं है क्या मजदूरी में? या यात्रा भत्ता और रियायतें सम्मिलित नहीं है क्या मजदूरी में? या उपहार या ग्रेच्युटी सम्मिलित नहीं है मजदूरी में? इनमें से क्या चीज है ये उपरोक्त सभी सम्मिलित नहीं है मजदूरी में? बताइए। इसलिए मैं पिछले जुड़ा था, इनमें से कोई नहीं, यहाँ भी जुड़ा दिया उपरोक्त सभी सम्मिलित नहीं है, ताकि आपको कंफ्यूजन हो। तो हर बार आंसर उपरोक्त सभी नहीं होता है, सिखाने के लिए लाया हूँ। बताइए क्या है सही आंसर? इनमें से ऐसा कौन सा चीज है जो कि मजदूरी में सम्मिलित नहीं है? दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ट्रिक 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 ट्रिक, आंसर चार, आंसर चार। आ जाओ भैया, कहाँ चले गए तुम? आंसर चार। इसका मतलब भैया हमारी मजदूरी में या किसी भी लेबर की मजदूरी में ना तो उसका पेंशन सम्मिलित होता है, ना भविष्य निधि, ना यात्रा भत्ता, ना रियायतें, ना उपहार, ना ग्रेच्युटी, अर्थात ये उपरोक्त सभी मजदूरी में सम्मिलित नहीं होती हैं। अगर आप इनमें से किसी भी चीज़ का फैसिलिटी लेंगे, पेंशन कटवाएंगे, भविष्य निधि लेंगे, यात्रा भत्ता, रियायतें या कुछ भी उपहार, ग्रेच्युटी, तो दोस्तों ये इसके लिए आपको अलग से आपके पेमेंट से पैसा काट लिया जाता है इन सब चीज़ों के लिए, आपकी सैलरी से, या आपके मजदूरी में सम्मिलित नहीं होते हैं। समझ में आ गई बात? और मजदूरी मतलब आप मजदूर मतलब बता दूं, वे मजदूरी आपका मजदूरी भुगतान अधिनियम में या मजदूरी संदाय अधिनियम में जो मजदूर शब्द है दोस्तों, उस मजदूर शब्द सिर्फ लेबर हथियारी के लिए नहीं, आप ऑफिसर हो, अधिकारी हो, मैनेजर हो, कोई भी हो, सभी को यहाँ मजदूर शब्द से ही दर्शाया गया है। क्लियर हो गया बात? आइए ये बात भी ध्यान रखिएगा, ये पूछ सकते हैं कि मजदूर से क्या समझते हैं आप इसमें, तो अधिकारी हो चाहे कर्मचारी हो चाहे भैया आपका लेबर हो, सब यहाँ मजदूर हैं इस अधिनियम के अंतर्गत। ये बात ध्यान रखिएगा, उससे वहाँ क्वेश्चन बनेगा। तो इसका भी पूरा थ्योरी का लिस्ट है कि मजदूरी में क्या क्या सम्मिलित नहीं होते हैं, मतलब किन किन चीज़ों को मजदूरी में सम्मिलित नहीं किया गया है, वो जाकर लिस्ट पढ़िए थ्योरी में। यहाँ के एक क्वेश्चन बस लेके आया हूँ, ऐसे चार चार क्वेश्चन बन सकते हैं। ठीक।
चलिए, नियोजक व्यक्ति से तात्पर्य है, बताइए। मजदूरी संदाय अधिनियम 1936 के तहत नियोजक व्यक्ति से आप क्या समझते हैं? कारखाने का प्रबंधक, ठेकेदार या उप ठेकेदार, पर्यवेक्षक या नियंत्रक, या उपरोक्त सभी। नियोजक व्यक्ति का मतलब क्या होता है बताइए दोस्तों। यहाँ आंसर इसलिए बता रहा हूं, उपरोक्त सभी इसका आंसर है, अर्थात नियोजक व्यक्ति के अंतर्गत नियोजक का मतलब होता है जो आपको नौकरी में रख रहा है। नियोजित अगर बोला तो नियोजित व्यक्ति जो काम कर रहा है, लेबर मजदूर। और दोस्तों नियोजक बोला तो जो काम पे रख रहा है, जो आपको नौकरी दे रहा है। यहाँ पे कारखाने में आपको प्रबंधक यानी कि मैनेजर नौकरी पर रख लेता है, ठेकेदार अपने यहाँ नौकरी पर रखता है, उप ठेकेदार आपको नौकरी पर रखता है, पर्यवेक्षक या नियंत्रक जो है वो आपको ठेकेदार नौकरी पर रखता है। तो सब के सब दोस्तों नियोजक के अंतर्गत आ जाएंगे। क्लियर? चलिए इसे समझ विकसित कीजिए, जाइए और थ्योरी पढ़िए। धारा चार के अंतर्गत वेतन भुगतान की अवधि कितनी नियत की गई है तो बताइए। अब धारा चार ही नहीं पता लोगों को। हाँ, इस धारा से याद आया कि दोस्तों देखिए, धारा से जुड़े हुए क्वेश्चंस बहुत कम लोग यूट्यूब पे करवाए हैं, सब नहीं करवाए हैं जहाँ तक मैं देखा हूँ, करवाए हैं तो उसका आइडिया नहीं उसका। तो अगर आप चाहेंगे सर इस अधिनियम की किस धारा में क्या चीज लिखी गई है, धारा से जुड़े क्वेश्चन आप करवा दीजिए। तो दोस्तों अगर आप बोलेंगे डिमांड कमेंट बॉक्स में तो मैं उसको क्वेश्चन का भी आपका सीरीज लेके आ जाऊंगा, इसके धारा चार में, किसके धारा सात में क्या, धारा आठ में क्या है। और उससे अच्छा भी ये है कि आपको ऑब्जेक्टिव तो मैं ला दूंगा, करवा भी दूंगा, आप कमेंट मैसेज कीजिए करवा देता हूँ। और उससे अच्छा ये है कि मैंने पूरा धारा आपको मुंह जुबानी याद करवाया हुआ है, धारा तेरह तक, जो कि छब्बीस धारा में तेरह धारा तक याद करवाया है मुंह जुबानी। दोस्तों वहां जाइए और मुंह जुबानी उस कहानी को सुन लीजिए जो कि पार्ट वन में है। दोस्तों आपको पूरी धाराएं मुंह जुबानी याद होंगी तो उससे कभी भी क्वेश्चन पूछेगा किस धारा में क्या, किस धारा में क्या है, आपको फिर उसके लिए अलग अलग ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पढ़ने की जरूरत नहीं होगी। फिर भी अगर आपको चाहिए तो मैं ला दूंगा, कमेंट बॉक्स में मैसेज कर दीजिए। धारा चार के अंतर्गत वेतन भुगतान की अवधि कितनी नियत की गई है? तो भैया समझ गया बात को कि वेतन इसमें क्या है, आपकी वेतन भुगतान की अवधि है धारा चार में। धारा एक में परिचय है इस अधिनियम का, धारा दो में परिभाषा इस अधिनियम का, धारा तीन में है कि उत्तरदायित्व तो किसका है, माने लेबर को अगर काम पर रखा गया तो उसको वेतन भुगतान करने का तो उत्तरदायित्व किसका, तो मालिक का होगा। तो भाई तीसरे में है उत्तरदायित्व। चौथे में है दोस्तों कि वेतन भुगतान कब तक करोगे, कितने दिन में करोगे, ए, हर एक एक माह में करोगे, तो हाँ भैया उसमें अवधि की बात कही गई धारा चार में। इस धारा चार में यहाँ अवधि की बात की गई, इसलिए देखिए धारा चार में अवधि की बात की, कितने समय आप वेतन दोगे, तो हाँ हर एक महीने बाद दूंगा, हर तीन दिन में दूंगा, हर साप्ताहिक दूंगा, यस। तो आइए देखते हैं ऑप्शन कि धारा चार के अंतर्गत वेतन भुगतान की अवधि कितनी नियत की गई है। ऑप्शन एक एक माह, ऑप्शन बी प्रत्येक तीस दिन, ऑप्शन सी प्रत्येक अट्ठाईस दिन, ऑप्शन चार आपका एक सप्ताह। मतलब आपको साप्ताहिक रूप से सैलरी दिया जाएगा, हर अट्ठाईस दिन में आपको सैलरी दिया जाएगा, हर तीस दिन में आपको सैलरी दिया जाएगा, या हर माह आपको सैलरी दिया जाएगा।
दोस्तों आपको इससे और एक क्वेश्चन बनता है कि धारा चार के अंतर्गत वेतन भुगतान की अवधि का आधार क्या रखा गया है? तो याद रखिए इसका आधार रखा गया है मासिक। कुछ मासिक है, आपका साप्ताहिक है, दैनिक है, तो याद रखिए इसका आधार है मासिक। दूसरी बात दोस्तों, एक माह में प्रत्येक एक एक माह में सैलरी देना है, यह अधिनियम प्रावधान करता है। इसलिए आप देखते होंगे नॉर्मली हर जगह पर जब आप काम करने जाते हैं तो उसको आपको हर एक माह वाइज सैलरी मिलती है, मंथली सैलरी आपको मिलती है। ठीक, तो याद रहेगा कि हाँ सर प्रत्येक माह में सैलरी मिलेगा माह वाइज। जैसे आज एक अप्रैल को आप ज्वाइन किए तो अगला आपको भी एक मई को मिलेगा, फिर एक जून को, फिर एक जुलाई को, इस तरीके से आपको चलता रहेगा, प्रत्येक माह वाइज चलेगा आपका सैलरी। क्लियर? आइए अब बहुत लोग बोले सर क्वेश्चन ऑप्शन सीधा सीधा करवा दीजिए। दोस्तों मैं आपको इसलिए क्वेश्चन पहले क्या कहना चाह रहा हूँ ये समझना सिखा रहा हूँ। जब तक आप क्वेश्चन क्या आप कह रहे हैं यही नहीं समझेंगे, आप ऑप्शन कैसे टिक करेंगे। इसलिए मैं डिस्क्राइब भी कर रहा हूँ ताकि आपको समझ भी विकसित हो, ताकि और क्वेश्चन बने तो आप समझ सकें। धारा चार के अंतर्गत वेतन भुगतान की अवधि का आधार निम्नलिखित में से कौन है? पेपर तो लीक हो गया, इससे पहले ही मैंने आपको आंसर बताया था। बताइए इस अवधि का आधार किसे रखा गया है? दैनिक मजदूरी भुगतान का आधार क्या है? दैनिक है आधार, साप्ताहिक आधार है, मासिक आधार है, वार्षिक आधार है। तो पीछे क्या देखिए, यहाँ सर हर एक माह में सैलरी देते जाना है, मासिक आधार है। तो दोस्तों आंसर सीधा होगा, इसका आधार है मासिक, मासिक आधार है। मैं बोलूँ ना बोलूँ आपको हर क्वेश्चन वही चीज फॉलो करना है। क्वेश्चन पढ़े, ऑप्शन देखिए, वीडियो पॉज किए, आंसर टाइप करके जब मैं कमेंट कर दिए तब आके आंसर देखना है, ताकि आपको लंबे समय तक याद रहे। ये प्रोसेस अपना ही देखिए, बहुत फायदा होगा आपको एग्जाम टाइम पे। तो याद रखेंगे धारा चार के अंतर्गत अवधि कितनी है, तो मासिक है, और सर कितनी अवधि में देना है सैलरी, हर एक माह के अनुसार सैलरी देते जाना है, मासिक है उसका आधार। धारा पांच के अंतर्गत किसी कंपनी में यदि एक हजार से अधिक व्यक्ति, ये कंडीशन याद रखिएगा, पूछेगा यहां से क्वेश्चन, यही क्वेश्चन सीधा छप के आ सकता है कि ये धारा पांच के अंतर्गत किसी कंपनी में यदि एक हजार से अधिक व्यक्ति कार्यरत हैं तो वेतन भुगतान में कितना विलंब किया जा सकता है। हालांकि इसको देगा वेतन भुगतान के संधाय, संदाय, वेतन भुगतान की संदाय की अवधि, भुगतान में विलंब को संदाय आपको दिखा सकता है। ठीक है, बताइए भैया कि अगर कोई कंपनी में एक हजार से अधिक, ये दो केस है, एक, एक हजार से कम व्यक्ति हो तो कितने दिन भुगतान करेगा, और एक हजार से अधिक व्यक्ति हो तो कितने दिन भुगतान करेगा। तो देखिए दो केसेस हैं, मगर यहाँ याद रखिएगा अधिक का बात किया है, तो जहां एक हजार से अधिक व्यक्ति हो वहां भुगतान में कितना विलंब कर सकता है। सर विलंब का मतलब क्या है, देखिए तो समझिएगा कि समझना जरूरी है वरना आप कंफ्यूज हो जाएंगे कि सर आपको सैलरी एक अप्रैल को आप ज्वाइन किए, एक अप्रैल इसलिए बोलता हूँ क्योंकि मेरा बर्थडे है, तो एक अप्रैल को आप ज्वाइन किए सर, एक मई को आपको सैलरी मिलना था, एक मई को एक जून को, एक जुलाई को, ऐसा चलता आपका सैलरी। मगर मान लीजिए कभी किसी महीने में आपके वेतन को एक अप्रैल को आप काम किए, एक मई को सैलरी मिलना था, मगर एक मई को कंपनी आपकी सैलरी नहीं दे रही है। क्या बोल रही कंपनी कि हमें थोड़ा समय दीजिए, अभी पैसा नहीं है, थोड़ा हमको समय लगेगा आपको सैलरी देने में। तो दोस्तों एक मई को, अप्रैल एक मई को वो अधिकतम कितने दिन की देरी कर सकता है आपको सैलरी देने में, आपसे अधिकतम कितने दिन का समय ले सकता है वो सैलरी देने में।
तो ये कंडीशन जब पूछ के बोले कि एक हज़ार से अगर अधिक लोग हैं दोस्तों, अगर एक हज़ार से अधिक लोग अगर आप उस कंपनी में कार्यरत हैं तो दोस्तों वो कंपनी अधिकतम दस दिन और समय ले सकती है। क्या दस दिन और विलंब कर सकती है आपकी सैलरी देने में? तो एक हज़ार से अधिक वाले केस में केवल केवल दस दिन और विलंब कर सकती है। और जहां दोस्तों यही आपको बता देता हूं, ये चल देखिए क्या पता आगे क्वेश्चन मिल जाए, देखते हैं क्वेश्चन है कि नहीं है। और जहां दोस्तों अगर एक हज़ार से कम व्यक्ति वाला बात कर दे तो वहां दोस्तों केवल केवल सात दिन। याद रखिएगा, दोनों यही बता दिया हूं कि जहां जिस कंपनी में एक हज़ार से अधिक व्यक्ति कार्यरत हैं वहां आपके वेतन में भुगतान में देरी अधिकतम विलंब दस दिन कर सकता है, और जहां एक हज़ार से कम लोग हैं वो अधिकतम देरी सात दिन का कर सकता है। और अगर ऐसे पूछा जाए ओवरऑल कोई भी कंपनी, कोई भी प्रशासन किसी मजदूर के भुगतान में अधिकतम कितनी देरी कर सकता है, अधिकतम कितना विलंब कर सकता है, तो उसकी सीमा है दोस्तों एक माह। अधिकतम विलंब की अवधि है एक माह। इस केस में पर्टिकुलर इस केस में सात दिन दस दिन वाला आप पढ़ेंगे, मगर ऐसे पूछे अधिकतम कितना देरी कर सकता है तो एक माह। जैसे एक मई का एक अप्रैल आपको काम किए, एक मई को सैलरी मिलना था, तो अधिकतम वो एक जून अगले एक माह तक आपकी सैलरी को लटका के रख सकता है, और उसके बाद तो आपको उसको देना ही होगा। और उसके बाद कोई कंपनी आपको सैलरी नहीं देता तो आप जाके केस कर सकते हैं। ठीक है, चलिए धारा पांच के अंतर्गत कंपनी द्वारा किसी व्यक्ति को नौकरी से निकालने पर उसे उसकी शेष मजदूरी का भुगतान कितने दिन के अंतर्गत करना होगा? तो धारा पांच के अंतर्गत कंपनी द्वारा किसी व्यक्ति को अगर नौकरी से निकाल दिया तो नौकरी से निकाल दिया तो उसकी शेष मजदूरी का भुगतान, उस व्यक्ति ने जितना भी काम किया था वो सारा भुगतान उस कंपनी को कितने दिन के अंतर्गत करना होगा। देखिए एक हजार से अधिक एम्प्लॉय हैं तो भैया आप करेंगे भैया क्या, दस दिन का आपको समय मिलेगा पेमेंट में लेट करने का। एक हजार से कम है तो सात दिन का, मगर आप उसको निकाल दिए नौकरी से तो आपको सिर्फ सिर्फ दो दिन के अंदर उसकी पूरी भुगतान करनी होगी। कितने दिन के अंदर? सिर्फ और सिर्फ दो दिन के अंदर उसकी पूरी भुगतान करनी होगी, दो दिन के अंतर्गत, याद रख लीजिएगा। एक हजार से अधिक के केस में दस दिन, एक हजार से कम के केस में सात दिन, और तुरंत नौकरी से निकाल दिया तो केवल दो दिन का समय मिलेगा आपको। क्लियर? चलिए उम्मीद कर रहा हूं कि आप समझ पा रहे हैं क्वेश्चन को समझना कैसे है। फिर आते हैं धारा पांच के अंतर्गत माल ढुलाई से जुड़े व्यक्ति के वेतन में अधिकतम कितना विलंब किया जा सकता है। धारा पांच के तहत अगर कोई व्यक्ति माल ढुलाई कर रहा है, सामान ढोने वाला काम कर रहा है, चाहे वो दोस्तों एयर माने वायु वायु परिवहन वाले में सामान ढोता हो, चाहे दोस्तों आपके ट्रक बाय रोड वाली चीजों में सामान ढोता हो, चाहे दोस्तों पानी जहाज में सामान ढोता हो, मगर किसी तरीके से अगर सामान ढुलाई वाले क्षेत्र में, माल ढुलाई वाले क्षेत्र में काम कर रहा है तो उसके वेतन में अधिकतम कितना विलंब किया जा सकता है, उस कैटेगरी के काम करने वाले लोगों के वेतन में अधिकतम कितना विलंब किया जा सकता है। आंसर दोस्तों इसका केवल सात दिन, याद रखिएगा। जो कि एक हजार से कम कर्मचारी के लिए नियम था वही यहाँ पे लागू होता है कि एक हजार से कम को भी सात दिन में करना था, इनको भी आप सात दिन अधिकतम विलंब कर सकते हैं सैलरी देने में। सैलरी तो आपको हर बार मासिक ही देना है, और विलंब करेंगे तो इनके में सात दिन का विलंब कर सकते हैं। क्लियर? चलिए कर्मकार वेतन भुगतान को अधिकतम कितने दिन लंबित किया जा सकता है? अब आ गया वो कि किसी भी कर्मकार के वेतन भुगतान को अधिकतम कितने दिन, देखिए अब एक हजार वाला केस यहाँ नहीं लिखा है, सिंपली पूछा है कि अधिकतम कितने दिन विलंबित किया जा सकता है। सात दिन, दस दिन, दो दिन, एक माह। दोस्तों आपको पहले इसका आंसर बता चुका हूं, अगर आप ध्यान से मेरी बात सुन रहे हैं तो। दोस्तों अधिकतम लेट कर सकते हैं हम सिर्फ और सिर्फ किसी को भी अवधि देने में, अन्यथा उसके बाद वो हम पे केस कर सकता है, वो अवधि है एक माह। कि अधिकतम किसी भी कर्मकार के वेतन भुगतान में अधिकतम जो विलंब कर सकते हैं आप, वो एक माह की अवधि होती है। दोस्तों आज की क्लास में हम लोग इसका लास्ट एक ही क्वेश्चन पढ़ेंगे, बीस तक पढ़ते हैं, फिर उसका नेक्स्ट पार्ट में फिर और इसको बीस क्वेश्चन ले आएंगे। अगर आपको क्लासेस पसंद आ रही है, यहाँ सर बहुत बढ़िया से आप क्वेश्चन लिख रहे हैं, ऑप्शन लिखे हुए हैं, एक एक क्वेश्चन कैसे समझना है, फिर ऑप्शन कैसे समझना है, उससे जुड़े और फैक्ट बता रहे हैं, हमको ये पैटर्न पसंद आ रहा है और भी हमको ऐसा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन चाहिए। जब लिखेंगे सर कि बेस्ट क्लासेस सर हमको और चाहिए, और चाहिए, और क्लासेस लेके आइए, तो दोस्तों ये क्लासेस आएंगी। और उससे पहले कंडीशन कुछ हमारा भी डिमांड, क्योंकि कंपनी में हम काम कर रहे हैं ARJUNA में, तो ARJUNA चाहती है कि बच्चों का जो डिमांड हो आप वो सप्लाई कीजिए। अब आप लोगों अगर व्यूज हो, वो डिसाइड कैसे होता है बच्चों का डिमांड क्या है, व्यू से और लाइक से, कि बच्चों ने कितने वीडियो में आपके लाइक किए, कितने बच्चे ने व्यू किए हैं। तो जब आप शेयर करेंगे व्यू और लाइक ज़्यादा होगा, तब कंपनी बोलती है कि नहीं ठीक है, उस बच्चे के उस टॉपिक पे आप क्लासेस बनाइए, अन्यथा उनसे ज़्यादा जिस टॉपिक पे व्यू जा रहा है, ज़्यादा बच्चे जहाँ लाभान्वित हो रहे हैं, हमको उनके लिए वीडियो बनाना पड़ता है। तो अगर आप चाहते हैं कि आपके लिए वीडियो बनाए तो शेयर कीजिए और व्यू कीजिए और कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए। ARJUNA के चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन दबा दीजिए, ताकि जब भी ऐसा क्लास आए तो आपको भैया नोटिफिकेशन आ जाए और आप तुरंत ही पढ़ सके उसको, है ना, बिना विलंब के। क्लियर हो गया बात? ये सब जो बताया इस टाइम स्पैन में, इसको ध्यान रखिएगा। अगर आप लोगों के लाइक और दोस्तों व्यू नहीं आते हैं तो हमारे को पता चल जाएगा कि डिमांड ही नहीं है, और दुनिया में बिना डिमांड के सप्लाई करना किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के लिए पॉसिबल नहीं है। जब ये कोई डिमांड ही नहीं करे, किसी को चाहिए ही नहीं, तो सप्लाई किन के लिए करें? और अगर चाहिए आपने मान लीजिए हजार लोगों को चाहिए और एक तरफ दस हजार बच्चों का कोई और सब्जेक्ट का डिमांड है, तो वहाँ ज़्यादा लोगों को फायदा मिलेगा, उनमें ज़्यादा लोगों का भविष्य जुड़ा हुआ है ना, तो टीचर किन के लिए काम करेगा, आप खुद बताइए। तो दोस्तों उनके लिए काम कर पाएगा टीचर। इसलिए अगर आप चाहते हैं नहीं आपके लिए करे, तो आपकी जिम्मेदारी कि आपके हम व्यू दिखे, आपके हम लाइक दिखे, आपके हम कमेंट्स दिखे कि बच्चे इंटरेस्टेड उनको चाहिए, तब, क्योंकि हमारी कंपनी बहुत सारा काम है, तो हम किसी आपके सेगमेंट में काम तब करेंगे जब आपका डिमांड हो। हम फ्री में देखिए, कोई भी कंपनी फ्री में आपको यूट्यूब पढ़ाती है, और फिर भी आप दोस्तों कंजूस ना पैसा लगता है कौड़ी, फिर आपका लाइक बटन नहीं दबता, जितना व्यू होता है उतना लाइक बटन नहीं दबता है। सोचिए आप खुद इतनी संकीर्ण मानसिकता से हमारे बच्चे ग्रसित हैं। तो अगर आप संकीर्ण मानसिकता से बाहर है दोस्तों, तो जल्द से जल्द लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और ARJUNA को सब्सक्राइब कर लीजिए। और इसी तरीके से हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, जिसको देख के दोस्तों और आपको एक नया चीज सीखने मिलेगा। धारा छह के अंतर्गत वेतन भुगतान का माध्यम हो सकता है। तो धारा छह में पहले बात दिया क्या गया, इसलिए मैं सब मेंशन करवा रहा हूं। धारा छह में दिया गया है वेतन भुगतान का माध्यम, कि आपको जो वेतन दिएगा कोई कंपनी वो किस माध्यम में देगा, कैश में देगा, सिक्योर नोट के माध्यम से देगा, या कर्मचारी लिखित प्रमाणन अगर दे देता है तो लिखित कर्मचारी, कर्मचारी के लिखित प्रमाणन के बाद पश्चात चेक के माध्यम से आपको देगा मजदूरी, या सी केवल चेक या बैंक डिपॉजिट द्वारा देगा, या दोस्तों डी उपरोक्त सभी के द्वारा देगा।
तो बताइए, धारा छह के अंतर्गत वेतन भुगतान का माध्यम हो सकता है। इससे पहले एक और क्वेश्चन जांच लेता हूं मैं, शायद जुड़ा आया हो तो नहीं आया है। चलिए यहीं आपको बताऊंगा इससे जुड़ा हुआ और एक महत्वपूर्ण चीज जो आपको दिल खुश कर देगा। दोस्तों पहले जब ये धारा बनी, थोड़ा समझिएगा, जब पहले धारा जुड़ी तो दोस्तों धारा छह के अंतर्गत बोला गया कि दोस्तों वेतन भुगतान का माध्यम हो सकता है, सिक्के और नोट के माध्यम से आपको वेतन का भुगतान करना है। फिर दोस्तों बोला गया कि अगर कर्मचारी लिखित प्रमाणन दे देता है, लिखित में देता है कि नहीं मुझे आप चेक में भुगतान कर सकते हैं, तो उसका लिखित प्रमाण जब कोई कंपनी ले लेती है कि हाँ कर्मचारी लिख के दे दिए कि हाँ आप मुझे चेक से पेमेंट कीजिए, तब कोई कंपनी उसको चेक से पेमेंट कर सकती है। मगर 2017 के बाद, ये याद रखिए वर्ष वर्ष भी पूछ सकता है, वर्ष 2017 के बाद ये नियम बना दिया गया कि किसी भी कर्मचारी को अब केवल केवल चेक या बैंक डिपॉजिट यानी उनके खाते में ट्रांसफर करके ही भुगतान किया जा सकता है। तो वर्ष 2017 के बाद दोस्तों अब ये नियम आ गया, इसलिए अब कब सही हो जाएगा, उपरोक्त सभी। किसी भी आपके मजदूर को भुगतान सिक्के और नोट माने कैश में किया जा सकता है, चेक के माध्यम से किया जा सकता है, मगर अभी सब नियम हट गए हैं। और अब केवल एक बात है कि अब आपको किसी मजदूर को भुगतान करना है तो दोस्तों आप उसको आप केवल और केवल 2017 के बाद या तो आप चेक के माध्यम से कर सकते हैं या उसके बैंक में आप डिपॉजिट करके कर सकते हैं। इसलिए अब आप मॉडर्न जमाने में क्या देखते हैं अपने आसपास कि हाँ ये सबका सैलरी आपके फादर, आपके भैया मैया जो भी है काम करने वाली, सबका सैलरी भैया उनके खाते में आता है, क्योंकि 2017 के बाद कंपलसरी कर दिया गया। और क्यों किया गया इसका साइकोलॉजिक समझिए दोस्तों, अगर कोई कंपनी कैश में पैसा दे रही है, लेबर ने पैसा ले लिया और कल को लेबर जाके केस कर दिया कंपनी में तो कि भैया इसने मुझे सैलरी दी नहीं, और कैश का कोई प्रमाण होता नहीं। अगर आप उसको चेक के माध्यम से बैंक में डिपॉजिट करके पेमेंट करेंगे तो पूरा रिकॉर्ड ऑटोमेटिक मेंटेन रहेगा, तो किसी कंपनी को अलग से रिकॉर्ड मेंटेन नहीं करना पड़ेगा, साक्ष्य मौजूद रहेंगे और कोई कंफ्यूजन नहीं होगा, कोई धोखाधड़ी नहीं होगा। इसलिए नियम बनाया गया दो हज़ार सत्रह के। और एक बात और याद रखिएगा, इसको बहुत सारे टीचर्स ने गलत पढ़ाया है, अपडेट नहीं किया है कि दोस्तों बताइए मजदूरी संदाय अधिनियम 1936 के तहत कम से कम कितनी मजदूरी के ऊपर के लोग अब इस अधिनियम के अंतर्गत आते हैं। तो दोस्त पुराने जो अधिनियम में लिखा है, पुराना अधिनियम अगर पूछ लिए तो याद रखिएगा, पुराना अधिनियम में लिखा था पैंसठ सौ रुपए, कि पैंसठ सौ रुपए से ऊपर के जितने भी लोगों को सैलरी मिलती है, और जिसको पैंसठ सौ ऊपर सैलरी मिलती है, छसठ सौ, सड़सठ सौ, अड़सठ सौ, वो सब इस अधिनियम के अंतर्गत आते थे, पैंसठ सौ से प्लस अधिक वाले। फिर दोस्तों इस अधिनियम को बदला गया कब, 2012 में इसको बदल दिया गया और कर दिया गया इस पैंसठ सौ की सीमा को बढ़ा के कर दिया गया अठारह हजार, कि अठारह हजार सैलरी से अब ऊपर की जिसको भी सैलरी मिलती है, अठारह हजार प्लस, अठारह हजार से ज्यादा अब जिसको भी सैलरी मिलती है वो सब इस अधिनियम के अंतर्गत आते हैं। फिर यही वर्ष 2017 में, फिर वर्ष 2017 में इसमें अधिनियमित किया गया और बोला गया कि अब चौबीस हजार से अधिक जिसको भी सैलरी मिलती है वो इस अधिनियम के अंतर्गत आता है। तो अगर आपकी सैलरी चौबीस हजार से कम है तो दोस्तों आप इसके तहत नहीं आते हैं, तो इसके प्रावधान के तहत आप कभी कंपनी में क्लेम नहीं कर सकते, आप अधिकारों की मांग नहीं कर सकते, ये बात ध्यान रखिएगा। चलिए ये क्वेश्चन पूछ सकता है कि कितने सैलरी वाला आते हैं, तो यह ध्यान रखिएगा। ये शुरुआत में अधिनियम में इतना ही लिखा हुआ था, अपडेट होकर इतना हुआ था, फिर फाइनल अपडेट इतना हुआ है। और दोस्तों ये जानकारी यूट्यूब के किसी चैनल में नहीं पढ़ाई गई है, आपको बता रहा हूँ अपडेटेड। ये हमारे जो घनश्याम पाणिग्रही सर ऑल छत्तीसगढ़ न रैंक फर्स्ट में जो आए थे आपके, है ना, जो कि ARJUNA के आपके छात्र रह चुके थे दोस्तों, उन्होंने अपने बुक में जो बताया दो पेज में खत्म किया, उसमें इस चीज को अपडेट करके लिखा है। मुझे भी जानकारी वहीं से पता चली। तो जरूर दोस्तों उस बुक पुस्तक का आप अनुसरण कीजिए, बहुत आपको फायदा पहुंचाएगा। इसमें ऐसे ही की पॉइंट्स दिए हुए हैं पूरे, इसलिए बहुत जरूरी होता है सही मटेरियल सही गुरु से ज्ञान लेना। चलिए दोस्तों काम करते हैं अब कि आज क्लास को हम यहीं पे समाप्त करते हैं, है ना। आप सबसे अलविदा लेते हैं, दुआ करते हैं आप हमेशा हंसते रहें, खेलते रहें, खिलखिलाते रहें। क्वेश्चन और बहुत सारे हैं, हमारा क्वेश्चन लंबा हो जाएगा सेशन, देखिए क्वेश्चन बहुत सारा रखा हूं मैं आपके लिए, तो आप नेक्स्ट क्लास में इसको हम कंप्लीट कर लेंगे, ठीक। हाँ, इनसे आपको अवगत करा दूं दोस्तों, ARJUNA CLASSES प्रशासनिक सेवाओं के प्रवेश द्वार में सही में दोस्तों प्रशासनिक सेवाओं में प्रवेश कर लिया। हमारे वन सेवा परीक्षा 2020 में चयनित हुए आपके तीन सहायक वन संरक्षक और दोस्तों आपके पंद्रह आपको दिख रहे हैं यहाँ पर क्या रेंजर वन क्षेत्रपाल। तो शिखा झा मैम रैंक एट आया है पूरे छत्तीसगढ़ में। आपकी दीपक पटेल जी रैंक नाइनटीन, यामिनी पोर्ते जी रैंक वन एटी सिक्स, इस तरीके से पूरे हमारे दिख रहे हैं आपको किशन गबेल जी, अनुकूल पांडे जी, अक्षय पलक ऋषि जी, राहुल उपाध्याय, पार्थ शर्मा, विश्वनाथ, विवेक जायसवाल, दिनेश कुमार साहू, त्रिवेंद्र कुमार राठौर, लक्ष्मीकांत बंजारा, पूजा यादव, दीक्षा पांडे, भूपेंद्र जामदे, जामदे, ऋतु साहू और दोस्तों सैमुअल पन्ना जी। इन सबको दोस्तों हमारे ARJUNA टीम की तरफ से अखंड अखंड बधाइयां हो कि आप इस पद पर विद्यार्थी से अधिकारी पे पद पर आप पहुंच चुके हैं। और दोस्तों इसमें इनके अथक परिश्रम प्रयास का तो हाथ है ही, साथ साथ दोस्तों पूरे ARJUNA टीम का भी सपोर्ट है। दोस्तों आप देख रहे हैं जहां एक कोचिंग साल भर में उतना सिलेक्शन नहीं दे पाती है, अठारह सिलेक्शन, यहाँ ARJUNA के अट्ठारह लोगों का सिलेक्शन केवल एक एग्जाम में हो गया। तो आप समझिए कि किस तरीके से आज भी ARJUNA में गुरु शिष्य परंपरा जागृत है, गुरुकुल की परंपरा आज भी यहाँ चल रही है। और दोस्तों यहाँ पे लोगों को सही मायने में ज्ञान दिया जा रहा है, उसका प्रमाण है ये। इसलिए आप भी दोस्तों अगले विद्यार्थी से अधिकारी बन सकते हैं। और आप ARJUNA विश्वास कीजिए, चैनल सब्सक्राइब कीजिए, यहाँ से जुड़े रहिए, आपके ज्ञान में अवश्य ही ARJUNA से जुड़ने के बाद वृद्धि होना निश्चित तय है। और आने वाले समय में ARJUNA बहुत सारे मुहिम चला रही है दोस्तों, जिसके तहत जिसके तहत ARJUNA आपको फ्री में यूट्यूब में करंट अफेयर पढ़ाएगी और फ्री में दोस्तों हमारे एप्लीकेशन पे जो प्ले स्टोर में है ARJUNA CLASSES के नाम से, डिजिटल के नाम से, उसमें फ्री में उसका टेस्ट कंडक्ट कराएगी, ताकि आपका छत्तीसगढ़ करंट अफेयर का डेली का आपको मिलने का टेंशन खत्म, और दोस्तों आपको डेली उसका टेस्ट का टेंशन खत्म, आपको पूरा करंट अफेयर रेडी होता रहेगा। क्लियर हो गया बात। ऐसी और बहुत सारे फ्री पीडीएफ देने का प्लानिंग चल रहा है, कैरियर गाइडेंस देने का प्लानिंग चल रहा है, इंटरव्यू का तैयारी करने की तैयारी चल रहा है, बिल्कुल फ्री में हर चीज। इसलिए ARJUNA जुड़ जाइए, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए, ताकि आप अपडेटेड न्यूज से जुड़ करके उसका लाभ उठा सकें। चलिए यहीं वाणी को विराम देते हैं, आप सबसे मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, जय छत्तीसगढ़, वंदे मातरम, धन्यवाद। क्लासेस और चाहिए तो लाइक और सब्सक्राइब जरूरी है, और व्यू कितना होता है उस पर डिपेंड करता है, कमेंट जरूर कीजिएगा, धन्यवाद।